हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। चलिए पहले क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं हम लोग। यहाँ पे क्वेश्चन को रीड करते हैं। A ball of mass 200 gram is attached to the string of length 50 centimeter and a force F is applied on it as shown. If F the work done by this force, if string makes an angle 60 degree with the vertical, if the initial and final position speed of the ball is zero. यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे मैं जीरो लिख देता हूँ, जीरो। तो अब ये क्या होगा, work done by F force. तो इस चीज़ को सॉल्व करते हैं, देखते हैं कैसे होगा। देखिए मान लेते हैं यहाँ पे हमारे पास इनिशियल कंडीशन में बॉल कुछ इस तरीके से है, वर्टिकली हैंग कर रही है, ठीक है ना। ये मान लेते हैं बॉल इस तरीके से इस स्ट्रिंग के थ्रू हैंग कर रही है। मैं इसके ऊपर एक एफ फोर्स लगाता हूँ और इस एफ फोर्स की वैल्यू कुछ गिवन दे रखी है क्या? नहीं दे रखी है। एफ फोर्स की वैल्यू कुछ नहीं दे रखी है। और यहाँ पे एम मास की वैल्यू दे रखी है 200 ग्राम। एम मास की वैल्यू कितनी दे रखी है? 200 ग्राम। अब जब मैं इस फोर्स के थ्रू इसको खींचता हूँ तो ये वाला फोर्स इस वाले बॉल को कुछ इस तरीके से मूव कराएगा और ये वाला बॉब जो है या बॉल जो है वो कुछ यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। बट फोर्स अभी भी इस पे इसी डायरेक्शन में लग रहा है, क्लियर। अब देखिए समझिएगा यहाँ पे, तो ये जो है मान लेते हैं एल लेंथ है, इसकी एल लेंथ कितनी गिवन दे रखी है, एल लेंथ कितनी दे रखी है, एल लेंथ दे रखी है 50 सेंटीमीटर, मतलब कि one by two metre. L की वैल्यू ये दे रखी है, क्लियर। अच्छा अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं बात करूँ ये वाली बॉल जो है वो कुछ यहाँ से कुछ इस तरीके से मूव कर रही है, यहाँ बनाता हूँ, ये वाली बॉल कुछ इस तरीके से जा रही है, क्लियर। ये बॉल कुछ इस तरीके के पाथ को फॉलो करते हुए जा रही है, ठीक है। तो ये वाला एंगल यहाँ पे जो बनेगा वो एंगल बनेगा थीटा एंगल, यहाँ पे एंगल बनेगा थीटा एंगल, यहाँ पे टेंशन टी, टेंशन यहाँ लग रहा होगा, टी टेंशन यहाँ लग रहा होगा, यहाँ पे बॉल अगर होगी तो यहाँ पे टेंशन टी इधर लग रहा होगा, ठीक है। और एम जी फोर्स यहाँ लग रहा होगा नीचे की ओर, क्लियर। अच्छा, और एफ फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो अब जब ये वाली बॉल यहाँ से यहाँ पे जा रही है तो यहाँ पे क्वेश्चन में मेंशन कर रखा है कि बॉल की इनिशियल वेलोसिटी भी जीरो दे रखी है और बॉल की बॉल की फाइनल वेलोसिटी भी जीरो दे रखी है। तो अब कैसे सॉल्व करेंगे इसको क्वेश्चन को? आप लोगों से बोला गया है work done by force F, F force की वजह से क्या वर्क होगा, ये थीटा एंगल जो है वो 60 डिग्री एंगल ट्रेवल करता है तब। तो देखिए इस कंडीशन में हम लोग क्वेश्चन का डायग्राम एक बार मैं दोबारा से बना लेता हूँ। यहाँ पे आ, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और मैं जो भी चीज़ें हटानी होंगी वो मैं हटा दूँगा यहाँ से। ये डायग्राम मैंने दोबारा से कॉपी कर लिया और यहाँ पे मेरे मैं ये फोर्स हटा देता हूँ, है ना। अब क्या होगा उस चीज़ को समझते हैं। ये बॉल कुछ इस तरीके से प्रेजेंट, ठीक है ना। अब देखिए समझिएगा, यहाँ पे मैं कुछ इसके ये यहाँ पे ये वाली जो लेंथ होगी इसकी, ये वाली लेंथ जो होगी वो है होगी एल, क्लियर। एल की वैल्यू अगर मैं यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बनाता हूँ ये वाला, इस एल का एक ये वाली लेंथ हो जाएगी एल साइन थीटा, ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी एल एल कॉस थीटा, ये वाली लेंथ, और ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी एल साइन थीटा। अब इस चीज़ को समझिएगा, जब ये वाली बॉल यहाँ से यहाँ जा रही है तो एफ फोर्स भी वर्क कर रहा है, टेंशन के बारे में वजह से भी वर्क हो रहा होगा और एम जी की वजह से भी वर्क डन होगा, क्योंकि ये तीन फोर्स लग रहे हैं। तो इन सभी फोर्सेस के बारे में बात करते हैं। तो work by work energy theorem, by work energy theorem, by work energy theorem, work done by tension, work done by M G force plus work done by F force is equal to change in its kinetic energy, मतलब कि final kinetic energy minus initial kinetic energy. तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जीरो और फाइनल काइनेटिक एनर्जी भी जीरो, क्योंकि इस बॉल की यहाँ पे भी स्पीड क्या है जीरो, इस पॉइंट पे भी स्पीड क्या है जीरो। तो अब यहाँ पे देखिए, अच्छा एक और चीज़ समझिएगा, अब अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखें तो नॉर्मल ये जो टेंशन फोर्स लग रहा है इसके डिस्प्लेसमेंट, अगर छोटा सा डिस्प्लेसमेंट मैं लूँ तो टेंशन परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लग रहा है। यहाँ पे अगर मैं छोटा सा डिस्प्लेसमेंट लेता हूँ, ये वाला छोटा सा डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ पे भी टेंशन परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लग रहा है। यहाँ पे भी अगर मैं टेंशन की ड्रॉ करूँ तो ये टेंशन इस डायरेक्शन में लग रहा है, मतलब कि इसके छोटे से डिस्प्लेसमेंट की बात करता हूँ, यहाँ पे भी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, मतलब कि work done by tension force तो हमेशा ही जीरो रहेगा ड्यूरिंग द सर्कुलर पाथ, है ना, क्योंकि टेंशन फोर्स उसके डिस्प्लेसमेंट से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लग रहा है। अब बात आती है कि M G force, M G force किधर लग रहा है, नीचे, और ये वाली बॉल जो है यहाँ से डिस्प्लेस होकर वर्टिकल डायरेक्शन में इस लेवल पर डिस्प्लेस हो रही है। तो ये वाली जो लेंथ है, ये वाली जो हाइट है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक मैं एच मान लेता हूँ, ये एच हाइट ट्रेवल कर रही है। तो एच की वैल्यू कितनी होगी हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। एच की वैल्यू हो जाएगी, अगर आप ध्यान से देखें एच की वैल्यू होगी, ये वाली लेंथ कितनी है एल, और एल में से ये कॉस थीटा माइनस कर दूंगा तो क्या हो जाएगा, एच की वैल्यू हो जाएगी। तो L minus L cos theta, एल मैं कॉमन ले लेता हूँ, अंदर वन माइनस कॉस थीटा बचेगा। अब देखिए एच एल की वैल्यू वन बाई टू और ये हो जाएगा वन माइनस कॉस सिक्सटी की वैल्यू हो जाएगी वन बाई टू और एच की वैल्यू हो जाएगी वन बाई फोर मीटर। इतने हाइट पे जा रहा है, क्लियर, इतनी हाइट पे बॉडी जा रही है, है ना, और ये स्लोली स्लोली जा रही है। तो अब यहाँ पे वर्क डन बाय ग्रेविटी क्या हो जाएगा, M minus M G H. क्यों? क्योंकि एम जी फोर्स किधर लग रहा है, नीचे, और ऊपर की ओर क्या हो रहा है, displacement, minus M G H. अच्छा एक और चीज़ समझते हैं, plus work done by friction force, work done by F force that is equal to zero. Work done by F is equal to M G H लिख सकता हूँ, क्योंकि हम लोगों से वर्क डन बाय एफ पूछा गया है, एफ के बारे में और कोई इन्फॉर्मेशन दे नहीं रखी। एम की वैल्यू कितनी है, 200 ग्राम, मतलब कि 200 डिवाइडेड बाय 1000 इंटू जी की वैल्यू एच और जी की वैल्यू 10 और एच की वैल्यू वन बाय फोर। हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा 200 से ये 5 पे कट जाएगा और ये 5 से ये 2 पे कट जाएगा, और यहाँ पे work done by force is equal to, uh, 0.5 joule. I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। ऐसे ही वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जो भी लेटेस्ट लेक्चर हो आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching this video. Okay bye.